रहस्य और आश्चर्य से घिरे एक राज्य के मध्य में सरहा नाम की एक राजकुमारी रहती थी। महल की दीवारों के भीतर सीमित रूढ़िवादी राजघरानों के विपरीत सरहा में रोमांच की एक अतृप्त प्यास थी। उसका राज्य एक जादुई जंगल से घिरा हुआ, अनकहे रहस्यों और छिपे हुए खजानों के रहस्यों को फुसफुसाता है। इसी जंगल में कहानी शुरू हुई थी। डोर टू New Eden, राजकुमारी साराहा की यात्रा का वर्णन करने वाली एक वीडियो कहानी इस जादुई क्षेत्र की पृष्ठभूमि के खिलाफ सामने आती है। कहानी की शुरुआत साराहा से होती है, जो एक जिज्ञासु और साहसी आत्मा है, जो जंगल की गहराई में अपने कई अभियानों में से एक पर निकलती है। हर कदम के साथ उसने प्राचीन पेड़ों की फुसफुसाहट और जंगली जीवों की चंचल धुनों को गले लगा लिया। इस विशेष दिन पर जैसे ही सूरज ने ऊपर पन्ना छतरी के माध्यम से अपनी सुनहरी किरणें डाली, ज़ारा को एक ऐसा दृश्य दिखाई दिया जिसने उसके जीवन को हमेशा के लिए बदल दिया। राजसी ओक के पेड़ के पीछे दूसरों की नजरों से छिपा हुआ एक दरवाजा था जो किसी भी दरवाजे से अलग था। इसने एक अलौकिक आभा बिखेरी, साराहा को एक अनूठे आकर्षण से आकर्षित किया। रहस्यमय पोर्टल से चिंतित होकर सरहा आगे बढ़ने से पहले केवल एक पल के लिए झिझकी। दूसरी तरफ जो उसका इंतजार कर रहा था वह उसकी कल्पना से परे था, भविष्य के चमत्कारों की एक लुभावनी दुनिया जिसे New Eden के नाम से जाना जाता है। नया ईडन नवीनता और प्रगति के रंगों से रंगे एक विशाल कैनवास की तरह उसके सामने फैला हुआ था। ऊंची ऊंची गगनचुंबी इमारतें नीले आकाश को छू रही थीं, उनके चिकने अग्रभाग सूरज की रोशनी में चमक रहे थे। उड़ने वाले वाहन शानदार परिशुद्धता के साथ हवा में उड़ते रहे, जबकि रोबोटों की एक विविध आबादी अपनी दैनिक दिनचर्या में व्यस्त रही। साराहा के लिए यह ऐसा था जैसे उसने एक सपने में कदम रखा हो, जहां जादू और प्रौद्योगिकी पूर्ण सामंजस्य में परस्पर जुड़े हुए हों। इस अद्भुत शहर के दृश्यों और ध्वनियों से मंत्रमुग्ध होकर उसे अपने ऊपर अपनेपन की एक अकथनीय भावना महसूस हुई। जैसे ही साराहा New Eden में आगे बढ़ी, उसका सामना Leo से हुआ, जो एक मिलनसार पृथ्वी खोज करता था, जो उसका मार्गदर्शक और विश्वासपात्र बन गया। Leo ने इस छिपे हुए स्वर्ग का दिलचस्प इतिहास साझा किया और बताया कि यह कैसे पृथ्वी पर विनाशकारी युद्ध, मनुष्यों और रोबोटों के बीच युद्ध की राख से उभरा था। बहुत समय पहले संघर्ष और निराशा से ग्रस्त दुनिया में दूरदर्शी वैज्ञानिकों के एक समूह ने शांति की खोज में एक साहसी प्रयोग शुरू किया था। उनके प्रयासों की परिणति New Eden के निर्माण में हुई, एक ऐसा अभयारण्य जहां मनुष्य और रोबोट पिछली शिकायतों के बंधनों से मुक्त होकर सद्भाव के साथ रह सकते थे।
जैसे ही सरहा ने New Eden के रहस्यों को गहराई से जाना, वह इसके निवासियों की विविधता पर आश्चर्यचकित हो गई। हल्की मुस्कुराहट वाले ह्यूमनॉइड रोबोट से लेकर चंचल हरकतों वाले जानवर जैसे साथी तक, प्रत्येक नागरिक ने इस जीवंत समाज के निर्माण में योगदान दिया। Leo के साथ सरहा ने New Eden के हर कोने का पता लगाया, इसकी हलचल भरी सड़कों से लेकर इसके शांत पार्कों तक। साथ ही उन्होंने इंसानों और रोबोट दोनों के साथ समान रूप से दोस्ती बनाई, जिससे यह साबित हुआ कि रिश्तेदारी के बंधन मांस और धातु की सीमाओं से परे हैं। उनकी यात्रा में एक विशेष रूप से मार्मिक क्षण पार्क में एक इत्मीनान से पिकनिक के दौरान हुआ। मैत्रीपूर्ण रोबोटों की भीड़ से घिरे साराहा और Leo ने हंसी और कहानियां साझा की, उनके दिल उनके द्वारा बनाए गए संबंधों के लिए कृतज्ञता से भर गए। जैसे ही सूरज क्षितिज के नीचे डूबा, शहर के दृश्य पर एक गर्म चमक बिखेरते हुए साराहा को एहसास हुआ कि उसे एक नई दुनिया से कहीं अधिक कुछ मिला है, उसे एक घर मिल गया है। New Eden के तकनीकी चमत्कारों और इसके निवासियों की गर्मजोशी के आलिंगन में उसे अपनेपन की ऐसी अनुभूति हुई जो उसने पहले कभी नहीं जानी थी। जैसे जैसे डोर टू New Eden समाप्त हुआ, दर्शकों को विस्मय और आश्चर्य की गहरी अनुभूति हुई। Princess साराहा की अन्वेषण, मित्रता और खोज की यात्रा के माध्यम से उन्होंने स्वीकृति, एकता और उस स्थान को खोजने की खुशी की परिवर्तनकारी शक्ति देखी थी जहां वह वास्तव में है। और इसलिए जैसे जैसे क्रेडिट लुढ़कते गए और साउंड ट्रैक के अंतिम नोट्स ईथर में धुंधले होते गए, Princess साराहा के साहसिक कार्य की विरासत जीवित रही, असीमित संभावनाओं का एक प्रमाण जो उन लोगों का इंतजार करती है जो New Eden के दरवाजे के माध्यम से कदम रखने की हिम्मत करते हैं।